बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला हमारा टॉपिक है बेटा आज फिर Trisomy के बारे में, और यहाँ पर Trisomy की एग्जाम्पल में हम एक सिंड्रोम के बारे में डिस्कस करेंगे। That's name is the Klinefelter syndromes. उससे पहले आप Trisomy को समझ लें। What is trisomy? बेटा trisomy is a special type of aneuploidy. ये किसकी टाइप होती है? Aneuploidy, A N E U P L O I D Y. अब Aneuploidy की एक स्पेशल टाइप है। अब Aneuploidy क्या होती है? हमारी बुक के अंदर ना दो चीजें लिखी गई हैं, इस टॉपिक से पहले दो चीजें लिखी गई हैं, डिसजंक्शन एंड नॉन डिसजंक्शन। अब वो जो नॉन डिसजंक्शन होती है ना बेटा, उसी का दूसरा नाम होता है Aneuploidy. यानी कि हम कहते हैं कि नॉन डिसजंक्शन में भी क्रोमोसोम फेल टू सेग्रीगेट हो जाते हैं, सही तरह से अलग नहीं हो पाते। Aneuploidy में भी हम यही कहेंगे कि जब क्रोमोसोम सही तरह से सेपरेट नहीं हो पाते, जिसके नतीजे में बेटा छियालीस क्रोमोसोम होने चाहिए थे, छियालीस क्रोमोसोम की के होने चाहिए थे, लेकिन कितने हो जाएंगे? सैंतालीस हो जाएंगे, सैंतालीस हो सकते हैं बेटा, ठीक है, या फिर पैंतालीस हो जाएंगे, या अड़तालीस हो जाएंगे, या उनचास हो जाएंगे। यानी कि क्रोमोसोम के नंबर अब नॉर्मल हो जाएंगे। जब क्रोमोसोम के नंबर अब नॉर्मल हो गए, उसको क्या नाम देंगे? Aneuploidy. अब Aneuploidy की एक ऐसी टाइप जिसमें एक क्रोमोसोम इजाफी आ जाए, उसको क्या नाम दे देंगे? Trisomy. बेसिकली हमारी बॉडी के अंदर जो क्रोमोसोम होते हैं वो है टू एन, यानी कि फोर्टी सिक्स। अब टू एन प्लस वन जब आ जाता है बेटा, हम इसको नाम क्या देते हैं? This one is known as trisomy. ठीक है, कल हमने Trisomy की टाइप में एक Trisomy ट्वेंटी फर्स्ट पढ़ा था, जिसका नाम क्या था? आ, नाम क्या था जिसका? हाँ जी, डाउन सिंड्रोम्स। आज हम यहाँ पर एक और टाइप पढ़ेंगे, उस टाइप का नेम क्या होगा? That's name is the Klinefelter syndrome. क्या नेम होगा? फेल्टर्स सिंड्रोम्स, फेल्टर्स सिंड्रोम। अब KlinefeltersSyndrome, पहले तो ये समझ लें भाई ये होते क्या हैं और ये डाउन सिंड्रोम से डिफरेंट कैसे होते हैं। देखें, डाउन सिंड्रोम और KlinefeltersSyndrome में फर्क ज्यादा नहीं है, दोनों Trisomy हैं, दोनों Aneuploidy हैं, फिर भाई फर्क कहां पे है? जो फर्क आएगा ना वो बेटा फर्क आता है एक जगह पे आके, वो ये है कि यहां पे जब हम डाउन सिंड्रोम की बात करते हैं, हम कहते हैं डाउन सिंड्रोम में जो गलती होती है वो ऑटोसोम में होती है, लेकिन यहां पर जो गलती होगी वो किस में होगी? वो आपने कहना है सेक्स क्रोमोसोम में होगी। किस में होगी? सेक्स क्रोमोसोम में।
यानी कि जो ऑटोसोम है भाई वो पूरे हैं। हमें पता है भाई हमारी बॉडी के अंदर जो सेल है उसमें 46 क्रोमोसोम है, 46 में से 44 ऑटोसोम होते हैं, दो होते हैं सेक्स क्रोमोसोम। अब यहां पिछली बारी मैंने कहा था कि सेक्स क्रोमोसोम बिल्कुल ठीक है, उसमें डाउन सिंड्रोम में एक अजाफी ऑटोसोम आ गया था, एक अजाफी क्या आ गया था, ऑटोसोम था, उसको डाउन का नाम दिया। लेकिन यहां पर क्या होगा, KlinefeltersSyndrome के अंदर बेटा आप कहेंगे कि ऑटोसोम बिल्कुल ठीक है, यानी कि मैं यहां पे बना देता हूं बेटा, suppose that this one is the egg cell, इस एग सेल में है 22 ऑटोसोम और ये आपके पास आ गया एक सेक्स क्रोमोसोम। एग सेल समझते हैं, एग सेल का मतलब गैमेट, एग सेल का मतलब गैमेट, और गैमेट मियोसिस के नतीजे में बनता है, मियोसिस में क्रोमोसोम हाफ हो जाते हैं, अगर 46 हैं तो कितने हो जाएंगे, 23, 22 ऑटोसोम एक सेक्स क्रोमोसोम। साथ में क्या आएगा, साथ में एक स्पर्म सेल आएगा इस तरह से। इसमें क्या हुआ, इसमें एबनॉर्मेलिटी हो गई, 22 ऑटोसोम ठीक है, सेक्स क्रोमोसोम इसमें ज्यादा आ गया, ये ले, यानी कि अब इसमें हुआ क्या बेटा, यहां पर एक सेक्स क्रोमोसोम था, दैट्स नेम इज एक्स, इधर या तो एक्स होना चाहिए था या वाई होना चाहिए था, लेकिन इसमें भाई दोनों आ गए, एक्स भी आ गया वाई भी आ गया। जब ये इसको फर्टिलाइज करेगा, फर्टिलाइज करने के नतीजे में एक जाइगोट बनेगा। उस जाइगोट में क्रोमोसोम पहले काउंट करें, 22, 23, 23 और 22, 45, 45, 45 और 2, 47। क्रोमोसोम तो भाई एबनॉर्मल है, 47 है। फिर क्रोमोसोम अजाफी कौन सा आया, उसमें अजाफी जो क्रोमोसोम है वो एक एक्स क्रोमोसोम आ चुका है, एक्स इधर से आ रहा है और एक्स इधर से भी आया और साथ में वाई भी आया। अगर तो याद रखिए बेटा, अगर तो फीमेल होती है ना, फीमेल में कॉम्बिनेशन ये होता है कि फीमेल में बेटा 22 ऑटोसोम होते हैं और साथ में दो सेक्स क्रोमोसोम होते हैं, उनका नाम होता है एक्स एक्स। मेल जब बनता है तो मेल के अंदर 22 ऑटोसोम होते हैं और साथ में दो सेक्स होंगे, इसमें एक एक्स दूसरा वाई होता है। अब इधर देखिए, यहां पर एक्स भी है वाई भी है, लेकिन एक एक्स अजाफी आ गया, यानी कि अगर हम सोचें तो ये मेल है क्योंकि इसमें वाई क्रोमोसोम है, लेकिन वाई मेल तो है लेकिन इसमें भाई थोड़ा प्रॉब्लम है। तो प्रॉब्लम क्या है उसको पहले समझ लेते हैं। तो हम कहेंगे कि ये सेक्स क्रोमोसोम की एबनॉर्मेलिटी है, it is a sex chromosome abnormality, जिसमें आप कहेंगे कि one extra, one extra Sex chromosome is present, क्या होगा? <clears throat> मौजूद होता है। अब एक एक्स्ट्रा होने की वजह से इंपैक्ट क्या बनेगा बेटा? जो सिंड्रोम है वो कौन है? क्लाइनफेल्टर। डिस्कवर किसने किया इसको? चलें जी हेडिंग लगाएं, डिस्कवर, हेडिंग लिखते हैं यहाँ पर 1942। 1942 के अंदर एक साइंटिस्ट जिसका नाम है एच एफ क्लाइनफेल्टर, बेटा उस बंदे ने बताया था कि ये जो सिंड्रोम है इस सिंड्रोम की खसूसियात क्या होती हैं, यानी कि इसकी इलामात क्या होती हैं। उसने कहा कि जो KlinefeltersSyndrome होगा ना, it is a man. Abnormality किसमें है? मैन में है। एबनॉर्मेलिटी इन मैन, फीमेल में नहीं है ये, मैन में एबनॉर्मेलिटी है, ठीक है। अब प्रॉब्लम इसकी कुछ बात कर लेते हैं हम। पॉइंट नंबर वन, अगर ये मैन के अंदर एबनॉर्मेलिटी है तो आपने कहना है कि बेटा स-, अ, पहली बात ये लंबे कद का होगा, क्या होगा? टॉल, लंबा होगा, एंड ओबेस, मोटा भी होगा, ओबेस, ठीक है। उसके बाद इसमें और क्या होगा? आपने कहना है कि टॉल भी है, ओबेस भी है, और स्मॉल टेस्टिस आर प्रेजेंट, मौजूद होंगी, बट स्पर्म फॉर्मेशन नहीं होगी, but sperm formation does not takes place. एक और इसके अंदर बेटा, अ, अच्छा जी, और इसके अंदर क्वालिटी क्या होगी बेटा? Female secondary characteristics, female characteristics जो होंगी इसमें काफ़ी ज़्यादा होंगी इस सिंड्रोम के अंदर, जो आपके पास KlinefeltersSyndrome होगा। Is that clear? तो ये एबनॉर्मेलिटी मेल के अंदर है, ये इसने डिस्कवर किया भाई साहब ने, इसने ये सारी खूबियाँ बताई कि ये कुछ इस तरह का होगा, इस वजह से ये होता है, इस तरह का उसके अंदर केमिकल रिएक्शन होता है या फर्टिलाइजेशन कह लें होती है, जिसके नतीजे में ये बन जाएगा। पहली बात बेटा, जो सिंड्रोम्स होते हैं वो बहुत कम सर्वाइव करते हैं, जब फर्टिलाइजेशन होती है उसके बाद ही इनकी ख़त्म हो जाते हैं, एबॉर्शन हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, लेकिन सम टाइम सर्वाइव कर जाते हैं। सर्वाइव करेंगे तो ये सारे इनके अंदर करेक्टरिस्टिक्स आ जाएंगे। Is that clear? अच्छा जी, अब ये तो हो गया हमारे पास KlinefeltersSyndrome. अब हम बात करेंगे बेटा नलीसोमी के बारे में। What is nullisomy या सोमिक लिख लें। अब ये भी बेटा किसकी टाइप है? नहीं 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 नहीं, एनियो
Trisomy. नहीं। Aneuploidy.
नहीं, वो नहीं कहते। Aneuploidy का मतलब क्या होता है? हमने कहा था कि Aneuploidy का मतलब होता है abnormal number of chromosome. Abnormal number of chromosome को हम Aneuploidy का नाम देते हैं। अब यहां पर एक ऐसी Aneuploidy जिसमें बेटा एक क्रोमोसोम मिसिंग होगा, यानी कि टू एन माइनस वन। इसमें क्या बात है भाई, है
मतलब उसमें प्लस वन था, इसमें माइनस।
माइनस वन है, वन मिसिंग है। अच्छा जी, चलें वापस आए, बैक टू द टॉपिक। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे फीमेल के बारे में। ये किसके अंदर एबनॉर्मेलिटी होगी? Female abnormality. अब इसमें होगा क्या? इसमें बेटा होगा इस तरह से कि देखिए मैंने कहा था कि फीमेल के अंदर सेक्स क्रोमोसोम दोनों क्या होंगे? एक्स होंगे। तो आपने कहना है कि one X chromosome is missing, one X chromosome is missing, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर ये फीमेल के अंदर एबनॉर्मेलिटी है तो फीमेल के अंदर जो कॉम्बिनेशन है वो तो डबल एक्स का होता है ना। अब इसके अंदर एबनॉर्मेलिटी आ गई है फीमेल के अंदर, तो जाहिर सी बात है भाई इसमें एक एक्स होगा, एक क्रोमोसोम नहीं है, इसलिए तो जीरो लगा हुआ है, नलो गैमेट है, गैमेट है ही नहीं, इसमें सिर्फ एक क्रोमोसोम है। समझ आ गई बात? तो इसी वजह से इसके अंदर एबनॉर्मेलिटी आ गई फीमेल के अंदर। अब एबनॉर्मेलिटी होगी क्या, ये बात समझ आ गई? ये है कि Nullisomic, यानी कि इसके अंदर बेटा अगर आपसे पूछ लिया जाए भाई इसमें होता क्या, आपने कहना है कि इसके अंदर 44 ऑटोसोम है, साथ में एक सेक्स क्रोमोसोम है, वो क्या है, एक्स, जिसकी वजह से टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम आ गए 45। हम कहेंगे it is a abnormality in abnormality due to lack of one sex chromosome in female. चलें जी, अब हम देखते हैं भाई इसकी सिम्टम्स क्या होती हैं। इसको डिस्कवर किसने किया? इसका बेटा जो नेम होता है, हमने Nullisomic की एबनॉर्मेलिटी पढ़नी तो स्टार्ट कर दी, लेकिन जो नेम होगा सिंड्रोम का वो क्या है आपके पास? TurnerSyndrome. क्या, कौन सा सिंड्रोम हम पढ़ रहे हैं इस वक्त? Turner syndromes, TurnerSyndrome. अच्छा जी, अच्छा बेटा ये देख लें पॉइंट नंबर वन इसके अंदर, इसमें आप ये किएगा complete absent of germ cell, complete absence of germ cell. Germ cell समझते हैं, यानी कि फीमेल तो है बेटा, लेकिन इसके अंदर जो एग सेल की फॉर्मेशन है वो नहीं होने वाली, एग सेल फॉर्मेशन नहीं होने वाली। बात समझ में आ गई? दूसरी बात, अब यहां पर सेकंड जो इसके अंदर बेटा होता है ये डीफ होते हैं कुछ, यानी कि इनको हेयरिंग प्रॉब्लम भी होता है।
क्या होंगे? हेयरिंग प्रॉब्लम्स भी होते हैं, सुनने में प्रॉब्लम है इनको। इनको डिस्कवर किसने किया? इनको डिस्कवर किया 1938 के अंदर। किसने डिस्कवर किया? हेनरी एच डाउन या टर्नर, टर्नर, क्योंकि उसने इसकी करैक्टरिस्टिक्स को बयान किया और उसी की बेस पर हमने इसको क्या नाम दे दिया, हमने नेम दे दिया this one is a TurnerSyndrome। So बेटा आज का ये आपका टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट हो गया। KlinefeltersSyndrome, Turner syndrome, trisomy, nullisomy, aneuploidy, उनके symptoms, discovery, each and everything. Is that clear?